मेजर जनरल सिवाच, जिस तरह की डील्स सेना के लिए हुई हैं, भारतीय सेना को, भारतीय नौसेना को जो फायदा पहुंच रहा है, क्या आपको लगता है बार-बार जब दो देशों के बीच इस तरह की डील्स होते हैं तो वो कहीं राजनीति में फंस के सेना के हितों को भूला जाता है, या फिर आपको लग रहा है कि सचमुच ये डील ऐसी हुई है जिससे भारत को नहीं बल्कि अमेरिका को एज अ सेलर फायदा हुआ है?
देखो श्वेता, इसमें कोई शक नहीं, जब भी कोई डील साइन होती है तो दो, दोनों देशों को फायदा हुआ तभी डील साइन होती है, इसमें कोई शक नहीं। जो अभी तीन डील साइन होने वाली हैं, एक तो है जो 24 अभी आपके पास सी हॉक आने वाले हैं, एम एच सिक्सटी रोमियो, जो कि एक बड़े महत्व वाले मल्टी रोल हेलीकॉप्टर्स हैं। आपके पास सी किंग हेलीकॉप्टर थे जो आपने इंग्लैंड से लिए हुए थे, वो 2000 में फेज आउट हो गए। आपके पास अभी हेलीकॉप्टर नहीं था, और हेलीकॉप्टर जो कि एंटी सबमरीन और एंटी शिपिंग का काम कर सकते हैं इंडियन ओशन में। आपको पता है कि आज के टाइम में जो चीन है इंडियन ओशन रीजन में अपना सबमरीन के साथ अपना दबाव बढ़ा रहा है। इस मामले में अगर आपके पास इस टाइप के हेलीकॉप्टर नहीं थे जिसको सबमरीन के अगेंस्ट इस्तेमाल किया जाए, हेलफायर मिसाइल है, टर्पीडो है, सोनार है और प्रिसिशन गाइडेड वेपन है, तो हमारे अंदर कहीं ना कहीं खामी थी। जब ये 24 आपको जो सी हॉक मिल रहे हैं, इसका सबसे अच्छा बात यह है कि जो क्वाड है इसके अंदर अमेरिका है, जापान है और ऑस्ट्रेलिया है और भारत, ये हेलीकॉप्टर चारों देशों के अंदर है। इसका इस्तेमाल आप इंडियन ओशन रीजन में इस्तेमाल करके यकीन करेंगे कि जो कि चीन है या दूसरे हैं जो नेवी है, उसमें हमारा पलड़ा भारी रहे नहीं, अभी तक कमजोर था। इसी प्रकार से अभी एक दूसरी डील साइन होने वाली है अपाचे की।
जी। जी।
आपको पता है कि 22 अपाचे की डील पहले ही साइन हो गई है, जो कि हम ले रहे हैं बेसिकली एयरफोर्स के लिए।
जी, और भारतीय सेना के लिए छह अतिरिक्त अपाचे की डील ये साइन हो रही है और जो जानकारी मिल रही है उसके अनुसार जितने जी जी जनरल सिवाच, मैं लौटूंगी आपके पास।
आ, जो नहीं, इसके अंदर मैं यही बता रहा हूं श्वेता।
इस समय Rashid Alvi जी भी कांग्रेस की तरफ से हमारे साथ जुड़ गए हैं। Rashid Alvi जी, कांग्रेस की तरफ से कई बहुत तीखे प्रहार किए जा रहे हैं जो डोनाल्ड ट्रंप का दौरा है उसे लेकर, सेना के साथ डील को लेकर अमेरिका को ज्यादा फायदा की बात हो रही है, डोनाल्ड ट्रंप के प्रचार के तौर पर सिर्फ इसे देख रहा, देखा जा रहा है। क्या आपको नहीं लग रहा है कि अमेरिका का राष्ट्रपति अगर आता है तो उसका स्वागत किया जाना चाहिए?
देखिए, किसी भी देश का हेड ऑफ द स्टेट आता है, उसका स्वागत होना ही चाहिए, कहीं इसके अंदर कोई दो राय नहीं है। लेकिन बड़ा सवाल है, प्रेसिडेंट अमेरिका ने आने से पहले कह दिया, इंडिया ने इतना हिट किया है हमें कि जितना कभी नहीं किया है। उन्होंने ये भी कहा है आ, आपको बुरा लगे या अच्छा लगे, अमेरिका हमारे लिए नंबर वन है। ये बातें आने से पहले वो कह रहे हैं, क्या ये उचित है? और दूसरी तरफ हमारी सरकार, प्रधानमंत्री, जहां अहमदाबाद के अंदर गंदगी है उसे ढकने के लिए दीवार बना रहे हैं, सौ करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च हो रहा है, एक मिनट के लिए पचास लाख रुपए का खर्चा हो रहा है। जयपुर के अंदर सोने और चांदी की कटलरी बनाई जा रही है जिसमें उन्हें खाना खिलाया जाएगा। क्या ये सब उचित है? जब आर्थिक मंदी से हम गुजर रहे हैं, क्या हर हेड ऑफ द स्टेट के साथ नरेंद्र मोदी जी इसी तरह बिहेव करते हैं? वो भारत को गाली दे रहा है और कह रहा है कि नरेंद्र मोदी को मैं पसंद करता हूं। भारत छोटा हो गया, नरेंद्र मोदी बड़े हो गए।
हम्म।
क्या कोई भी भारतीय ये बर्दाश्त करेगा?
नहीं Rashid Alvi जी, एक दो दौरों की मैं याद दिलाना चाहूंगी आपको।
ये इलेक्शन कैंपेन है। टेक्सास के अंदर जो बड़ा प्रोग्राम,
आइजनहोवर जब आए थे हिंदुस्तान, पहला दौरा था किसी अमेरिकी राष्ट्रपति का, प्रिंस ऑफ पीस उन्हें कहा गया, एक हफ्ते तक उनका स्वागत किया गया था ना।
जी
उस समय भारत अमेरिका के वैसे संबंध नहीं थे। उसके बाद जब निक्सन आए 22 घंटे के लिए लगभग यहां पर, तब उनका जो रवैया रहा था और अमेरिका में जो रवैया रहा था भारत दौरे को लेकर, ये सारी चीजें क्या एक कंटिन्यूएशन नहीं है? क्या ट्रंप जिस तरह से उनके बारे में कही जाती हैं चीजें और जिस तरह से अपने ही देश में उन्हें बड़बोला कहा जाता है, तो क्या छोड़ दें, अमेरिका से रिश्ता न रखें, न बुलाएं वहां के राष्ट्राध्यक्ष को?
देखिए, दे, देखिए देखिए देखिए, मैं पार्लियामेंट में जब रहा, दो प्रेसिडेंट यहां आए, प्रेसिडेंट क्लिंटन और प्रेसिडेंट बुश, ऐसा कुछ नहीं किया, इतने बड़े पैसा उन पे बर्बाद नहीं किया गया। और फिर बड़ा सवाल यह है, आज नवंबर के अंदर इलेक्शन होने वाला है अमेरिका के अंदर, अगर वहां डेमोक्रेट जीत गए, हमारे और अमेरिका का क्या रिश्ता होगा?
हम्म।
क्या हमारी कोई फॉरेन पॉलिसी है कि नहीं है? टेक्सास के अंदर मोदी जी गए थे, वो भी इलेक्शन कैंपेन थी और गलत थी। कोई भी कंट्री किसी दूसरे देश के इलेक्शन कैंपेन में इस तरह पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। मोदी जी ने एक तरीके की इलेक्शन कैंपेन की थी, 35-40 लाख भारतीय वोटर्स हैं वहां पे, और ये भी प्रेसिडेंट ट्रंप का एक इलेक्शन कैंपेन है जिसके अंदर वो कह रहे हैं कि हम कोई ट्रेड एग्रीमेंट नहीं करेंगे, हथियार बेचेंगे, ड्यूटी कम कराएंगे।
जी। चलिए Rashid Alvi जी, जो मुद्दे आप बोल रहे हैं, जी, जो मुद्दे आप बोल रहे हैं उन पर हम यहां चर्चा करेंगे। अभी आपका इस चर्चा में जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया।
जी।